देखो, अब ये बात किसी से छुपी नहीं है कि बॉलीवुड जो हमेशा से सबसे बड़ा माना जाता था अपने इंडिया में, कम से कम हम लोग तो ये बात मानते थे, अब वो एकदम लास्ट में खड़ा है। रीजन है सर्कस जैसी फ़िल्में जिनको बनाने में अच्छा खासा वक्त और पैसा लगता है, लेकिन थिएटर में ये एक हफ़्ते से ज़्यादा टिक नहीं पाती। रोहित शेट्टी की फ़िल्म अगर 25-30 करोड़ लाइफ टाइम कलेक्शन में खत्म हो जाए तो समझ लीजिए बुरे दिन आ गए। अब इसका साफ़ इशारा है कि बॉलीवुड को बचाने सिर्फ़ उसके बादशाह को ही लौटना पड़ेगा। कौन? अरे आप जानते तो हो। शाहरुख खान जो बन के आ रहे हैं पठान, अब उनकी फ़िल्म को आने में सिर्फ़ और सिर्फ़ एक महीना बाकी है। गिनती करके देख लीजिए। ज़िम्मेदारी इसलिए भी ज़्यादा बढ़ गई है क्योंकि नॉर्थ साउथ तो घर की बात थी, अब तो हॉलीवुड वाले इंडियन सिनेमा को लूट रहे हैं। अवतार को देखिए, अपने सेकंड संडे में 25 करोड़ से ज़्यादा का कलेक्शन किया है फ़िल्म ने, जिसके मुकाबले सर्कस सिर्फ़ आठ करोड़ पर सिमट गई। तो अब एसआरके को नेशनल, इंटरनेशनल हर लेवल पे कम्पीट करके बॉलीवुड की नाक बचानी पड़ेगी। लेकिन आज का वीडियो थोड़ा सीरियस है, जरा ध्यान से सुनिएगा। पाँच गलतियाँ बताऊँगी आपको जो सर्कस ने की हैं और पठान के मेकर्स को इनसे बिल्कुल बचकर चलना पड़ेगा, वरना बॉलीवुड खत्म के नारे सच में हकीकत बन जाएँगे। मिस्टेक नंबर वन, पठान को सर्कस की तरह हीरो वाली फ़िल्म बनाने की कोशिश मत करिएगा, रणवीर सिंह अकेले फ़िल्म को नहीं बचा सकते। ठीक वैसे ही सिर्फ़ शाहरुख के भरोसे फ़िल्म चल जाएगी, ये सोच बहुत महँगी पड़ेगी ना सिर्फ़ पठान बल्कि पूरे बॉलीवुड को। पठान के लिए सबसे ज़रूरी है एक अच्छी कहानी और उस कहानी का इस्तेमाल करना शाहरुख खान को अच्छे से आता है, लेकिन स्टोरी फ़िल्म की हीरो होनी चाहिए simple. Mistake number two, circus का ट्रेलर जब रिलीज़ हुआ तब कम से कम 90 परसेंट लोगों ने इस बात का फैसला कर लिया था कि फ़िल्म देखने थिएटर नहीं जाना, एकदम बकवास रिएक्शन मिले। अब पठान का ट्रेलर बहुत इंपॉर्टेंट होगा इस फ़िल्म के भविष्य के लिए। सबसे ज़रूरी चीज़ जिसका ध्यान रखना है कि ट्रेलर में ज़्यादा कुछ रिवील ना किया जाए, जैसा अक्सर रोहित शेट्टी करते हैं अपनी फ़िल्मों में। पठान के ट्रेलर में कंट्रोवर्सी हो सकती है, लेकिन वो ठंडा नहीं होना चाहिए जिसको एक बार देखकर लोग भूल जाएँ। ट्रेलर फिफ्टी परसेंट जिम्मेदार होगा, फ़िल्म हिट होगी या फ्लॉप। मिस्टेक नंबर तीन, सर्कस की तरह फ़िल्म को चलाने के लिए सिर्फ़ सरप्राइज़ कैमियोज पे डिपेंड नहीं करना है। इस फ़िल्म में कम से कम बीस कैमियोज थे, तब भी लोगों को घंटा फ़र्क नहीं पड़ा। पठान का कनेक्शन भी स्पाई यूनिवर्स से है, आप जानते ही हो, जिसमें ऋतिक और सलमान खान की एंट्री होगी फ़िल्म के अंदर। लेकिन सिर्फ़ उनकी वजह से फ़िल्म चल जाएगी, ये गलतफहमी पठान के मेकर्स को अपने दिमाग से निकालनी पड़ेगी। सबसे ज़रूरी होगा उन कैमियोज को किस तरह फ़िल्म में शामिल किया जाता है जो शाहरुख खान की फ़िल्म को बेहतर बना दे, ना कि पार्ट टू में सब कुछ दिखाएँगे, चलो पार्ट वन को ऐसे ही खत्म कर देते हैं। ये बेवकूफ़ी बिल्कुल मत करना, अच्छी खासी फ़िल्में बर्बाद हो चुकी हैं इस वजह से ऑलरेडी। मिस्टेक नंबर चार होगी सर्कस की तरह फ़िल्म की राइटिंग और डायलॉग्स को हल्के में लेना। आपको पता है ना, सर्कस के डायलॉग्स फरहाद सामजी ने लिखे, जिनको पब्लिक ने कितनी बार क्रिटिसाइज किया, फिर भी ये लोग नहीं मानते। अब पठान को यहाँ पे किस फ़िल्म की तरफ़ देखना चाहिए डायलॉग्स की इंपॉर्टेंट समझने के लिए? पुष्पा, अल्लू अर्जुन वाली ब्लॉकबस्टर फ़िल्म की सक्सेस का फिफ्टी परसेंट क्रेडिट उसके डायलॉग राइटिंग को जाता है, जिसने पुष्पा को सिर्फ़ इंडिया नहीं इंटरनेशनल लेवल तक फ़ेमस कर दिया। यहाँ तो आपके पास खुद शाहरुख खान है, जिनके बोले हुए शब्द आइकॉनिक हो जाते हैं। कुछ बढ़िया डायलॉग्स मिल गए जो लोगों के मुँह पे चढ़ गए तो फ़िल्म का प्रमोशन अपने आप हो जाएगा। और लास्ट में सबसे बड़ी गलती, मिस्टेक नंबर पांच, जिसने पूरे सर्कस को अकेले अपने दम पर आग लगा दी। ओवर कॉन्फिडेंस, ये चीज ना बॉस अच्छे एक्टर्स और फ़िल्म मेकर्स को मिट्टी में मिला देती है। रोहित शेट्टी ने टाइम के साथ अपनी कॉमेडी को इम्प्रोवाइज नहीं किया। दस साल पुराना वाला कॉन्सेप्ट 2022 में इस्तेमाल करना, सिर्फ़ ये सोचकर कि उनका नाम पढ़कर लोग थिएटर आ जाएँगे। रिज़ल्ट क्या निकला आपके सामने है, तीन दिनों में फ़िल्म का दी एंड हो गया। सिर्फ़ रणवीर दीपिका को फ़िल्म में डाल देने से अगर फ़िल्म का कलेक्शन बढ़ जाता तो कहने ही क्या थे।
इन सब चीजों से अब लोगों को फर्क नहीं पड़ता। सीधी सिंपल बात है, content is the king. Pathaan के मेकर्स को हर फील्ड में मेहनत करनी पड़ेगी, कहीं भी ओवर कॉन्फिडेंस में नहीं आना है। सबसे पहले ट्रेलर की बढ़िया एडिटिंग करिए, उसके बाद अच्छे से फिल्म को प्रमोट करिए, ना कि सिर्फ यूट्यूब पर वीडियोस डालकर अपना पीछा छुड़ा लिया। शाहरुख खान जो फिल्म की सबसे बड़ी ताकत है, उनको इसकी कमजोरी नहीं बनने देना है। उनके भरोसे, उनके फैंस के भरोसे फिल्म को छोड़ दिया तो बॉलीवुड खत्म। हालत ठग्स ऑफ हिंदुस्तान की तरह हो जाएगी। पहले दिन साठ करोड़, उसके बाद सौ करोड़ करने में भी नानी याद आना। पठान को एक नॉर्मल फिल्म की तरह बेचना है, ना कि शाहरुख खान की फिल्म की तरह। फिल्म का कंटेंट इसकी सबसे बड़ी हाईलाइट होनी चाहिए। ऐसा हुआ तो थिएटर अपने आप भर जाएंगे। सिर्फ फर्स्ट वीक नहीं, पूरे महीने फिल्म चलेगी। लंबा सोचिए, दूर तक। बहुत बोल लिया यार, आप बताओ पठान क्या सच में बॉलीवुड को बचा पाएगी या फिर ऊपर वाली पांच गलतियों में से कोई एक जरूर इस फिल्म की सक्सेस पर ग्रहण लगाएगी? फटाफट बताओ। बाकी वीडियो में कुछ पसंद आया हो या फिर कुछ शिकायत करनी हो तो मैं आपको इंस्टाग्राम पे भी मिल जाऊंगी, वरना थोड़ा सा इंतजार करिए, मिलूंगी आपसे अगले वीडियो में। Take care, bye bye.